सलाम दोस्तों, welcome back to my channel. उम्मीद करता हूं कि आप सब बढ़िया ही होंगे। तो आज हम बात करेंगे छह ऐसे लूज अतर्स जो ajmal ब्रांड से आता है। ajmal एक इंडियन ब्रांड है, अगर आप नहीं जानते तो आप मेरे इंग्लिश चैनल ज़रूर चेक कर सकते हैं। बहुत सारे वीडियोज़ है ajmal attars के बारे में। ऑनलाइन तो आपको मिलने वाला नहीं है, अगर आप इंडिया से बाहर है तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। तो जो भी इंडिया से है, हिंदी ज़्यादा बात करते हैं तो आपको ज़्यादा आइडिया मिलेगा। इंडियन ब्रांड्स के जो भी अतर्स है, बहुत पॉपुलर ब्रांड है ajmal, वर्ल्ड वाइड है, uae में बहुत स्प्रेड हो चुके हैं, उनका हेडक्वार्टर्स भी कुछ uae कंट्री में ही है। तो ये सब आपको ऑनलाइन नहीं मिलेगा क्योंकि ये सब लूज अतर्स है जो सिर्फ उनके स्टोर्स में ही मिलेगा। लेकिन आप कुरियर करवाना चाहते हैं तो, तो वो भी ऑप्शन है, लेकिन आपको मिनिमम अमाउंट कुछ परचेस करना पड़ेगा। तो जो भी डिटेल्स हैं मैं आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं डिलीवरी के बारे में, और जो भी अमाउंट है आप उसके हिसाब से दे के डिलीवर करा सकते हैं। तो नंबर छः पे आएगा Mukhallat Shamasiya. ओपनिंग थोड़ा सा animalic dark black musk type है, जो सबका टेस्ट नहीं होता है, मुझे भी ज़्यादा पसंद नहीं है black musk type animalic feel. लेकिन मुझे एनिमलिक फील जो हिंदी ऊद में आता है वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। लेकिन मैंने बहुत लोगों से ये सुना हूँ कि ब्लैक मस्क का जो एनिमलिक नोट आता है वो बहुत लोगों को पसंद आता है। लड़कियों को नहीं बोल रहा हूँ, मर्दों की बात कर रहा हूँ, जो मैस्कुलिन टाइप fragrance पसंद करते हैं उनमें से ऐसे बहुत लोग होते हैं जो ब्लैक मस्क पसंद करते हैं, तो उनके लिए बहुत बढ़िया ऑप्शन है। लेकिन 15 मिनट के बाद जो भी वो animalic black musk dark feel है वो थोड़ा सा माइल्ड होता जाता है और उसके बाद बहुत अपीलिंग होता जाता है। आधा घंटे के बाद बहुत अच्छा मस्क, संदल और सैफरन का नोट भी महसूस दिलाता है। तो जो भी स्टार्टिंग में वो डार्क ब्लैक मस्क का फील है वो थोड़ा माइल्ड होके 30 मिनट्स के बाद आपको बहुत अच्छा मस्क, संदल और सैफरन का नोट महसूस दिलाएगा। लेट ड्राई डाउन में आपको एम्बर और सीडरवुड का भी फील देगा। ओवरऑल बहुत ही अच्छा ब्लेंड है, लेकिन स्टार्टिंग 15 मिनट्स उतना पसंद नहीं आया क्योंकि ब्लैक मस्क मेरा फेवरेट नोट नहीं है। परफॉर्मेंस इसका बहुत ही बढ़िया है, 3 घंटे तक इसका प्रोजेक्शन और 18 घंटे तक इसका लास्टिंग महसूस हुआ था स्किन पर, क्योंकि ब्लैक मस्क जो भी है इसको बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिलाता है। अगर आपको ब्लैक मस्क पसंद है तो ज़रूर ट्राई कीजिए। परफॉर्मेंस इसका एकदम बॉम्ब बीस्ट मोड, विंटर के लिए एकदम सही रहेगा। नंबर 5 पे आएगा Hina A. ये एक सैफरन बेस्ड अतर है, कार्डमम के साथ, इलायची के साथ, सैफरन और इलायची, और उसके साथ मिड में आपको थोड़ा सा एनिमलिक टाइप मस्क।
ओवरऑल मुझे बहुत पसंद है क्योंकि एनिमली टाइप मस्क जो होते हैं मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आता है, लेकिन जो फ्रूटी सिट्रस टाइप fragrance पसंद करते हैं उनके लिए शायद नहीं है क्योंकि ये थोड़ा सा एनिमलिक मस्क, थोड़ा मैच्योर्ड नोज ही पसंद करते हैं। तो कार्डमम और सैफरन के साथ आपको एनिमलिक टाइप मस्क भी मिलेगा यहाँ पर। प्रोजेक्शन फर्स्ट वन आवर पे बहुत लाउड है और उसके बाद दो तीन फीट तक आपको तीन घंटे तक इसका प्रोजेक्शन महसूस होगा और ओवरऑल लास्टिंग इसका दस घंटे के ऊपर मिला था मुझे। नंबर चार पे आएगा Misk C. ये Misk C जो भी है, मैंने पहले इंग्लिश चैनल पर भी इसका रिव्यू किया था, लेकिन वो Misk A था। इसका भी फॉर्मुलेशन ऑलमोस्ट सिमिलर है, लेकिन थोड़ा सा बदलाव किए हैं और थोड़ा सा रिफाइनमेंट कम है यहाँ पर। थोड़ा सा स्पाइसी एम्बरी टाइप fragrance है, आपको सैफरन एम्बर के साथ थोड़ा सा स्पाइसी नोट स्टार्टिंग में मिलेगा और ड्राई डाउन में थोड़ा सा हर्बल यूकेलिप्टस वो वाला फील देगा। मुझे पर्सनली ऐसे fragrance पसंद है, लेकिन विंटर में बहुत मज़ा आता है। समर के टाइम में यानी कि धूप के टाइम में मत ट्राई कीजिए, सर्दी के मौसम में ऐसे fragrance बहुत बढ़िया फील देता है। परफॉर्मेंस भी एकदम बीस्ट मोड, तीन चार घंटे तक इसका प्रोजेक्शन और बारह से चौदह घंटे तक इसका लास्टिंग। नंबर तीन पे आएगा Identity नाम से, जो एक मस्की एम्बर टाइप fragrance है और वेनिला के साथ। मस्क एम्बर से शुरुआत होता है और वेनिला भी है। ड्राई डाउन में आपको सैफरन, वुडी और ब्लैक मस्क का फील देगा। परफॉर्मेंस भी बहुत बढ़िया है, दो से तीन घंटे तक इसका परफॉर्मेंस और बारह से चौदह घंटे तक इसका लास्टिंग। ये भी बहुत बढ़िया लास्टिंग है। ब्लेंड वाइज भी बहुत बढ़िया है। ये एक वर्सेटाइल fragrance कहूँगा, आप समर पे भी ट्राई कर सकते हैं, यानी कि शाम और रात के टाइम पर, और विंटर पे भी बहुत अच्छा सूट करता है। नंबर दो पे आएगा Sabah al Hub. Sabah al Hub का मतलब मॉर्निंग लव, यानी कि सुबह का प्यार, जो भी समझना चाहते हैं। तो यहाँ पे जो fragrance नोट है नाम के हिसाब से ही बनाया है। ये एक कॉफ़ी बेस्ड fragrance नोट है, लेकिन कॉफ़ी के साथ आपको बहुत बढ़िया एक माइल्ड रोज़ का भी फील देगा। कॉफ़ी जो सुबह पीते हैं तो उसके हिसाब से Sabah al Hub, beautiful coffee note with rose, यानी कि गुलाब के साथ और कॉफ़ी के साथ। ये दोनों नोट अगर आपको पसंद है तो ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। अगर fragrance वर्ल्ड का मोका वुड आपको पसंद है, मैं ये कहूँगा कि ये उससे भी बढ़िया रिफाइंड वर्जन है, क्योंकि मोका वुड में रोज़ नोट नहीं है, यहाँ पे रोज़ नोट ऐड किए हैं। तो ओवरऑल फॉर्मुलेशन मुझे ये ज़्यादा पसंद आया था। बहुत ही बैलेंस्ड और रिच स्मेलिंग है। परफॉर्मेंस बीस्ट मोड तो नहीं कहूँगा, क्योंकि जैसे इसका नाम है तो मॉर्निंग में थोड़ा लाइट ही होना चाहिए। तो परफॉर्मेंस आपको प्रोजेक्शन दो से ढाई घंटे तक इसका स्मूथ एरी प्रोजेक्शन और आठ से नौ घंटे तक इसका लास्टिंग महसूस हुआ था। नंबर वन पे आएगा Fair Lady नाम से नाम थोड़ा मिट गया था, fragrance oil थोड़ा लीक हुआ जब मैं ट्रैवलिंग कर रहा था, लेकिन ये fragrance बहुत ही अपीलिंग है, बहुत ही कॉम्प्लीमेंट गेटिंग है। Fair Lady नाम थोड़ा फेमिनिन ही लगेगा, थोड़ा सा स्वीट है तो शायद फेमिनिन ही लगेगा, लेकिन मेरे हिसाब से इतना भी स्वीट और फ्लोरल नहीं है कि मैं उसको विमेंस fragrance कहूँ। ये थोड़ा सा यूनिसेक्स ही कहूँगा, क्योंकि अगर आपको खुसूसी अमातिल पसंद है तो ये ज़रूर पसंद आएगा। जितना स्वीटनेस खुसूसी अमातिल में है, यहाँ पर भी उतना ही स्वीटनेस, उतना ही फ्लोरल ब्लेंड है। तो मैं इसको यूनिसेक्स ही कहूँगा, क्योंकि अगर आप खुसूसी अमातिल लगाते हैं तो ये ज़रूर लगा सकते हैं, क्योंकि ये भी बहुत बढ़िया ब्लेंड है, बहुत ही अच्छा कॉम्प्लीमेंटिंग फैक्टर है इसमें। स्टार्टिंग में आपको ग्रेपफ्रूट और पाइनएप्पल मिलेगा और ड्राई डाउन में आपको रॉयल वुडी जो है, जो ajmal का लूज आता है, बहुत पहले इसका रिव्यू इंग्लिश चैनल पर कर चुका हूँ, तो आप देख सकते हैं बहुत ही माइल्ड वुडी मस्की, थोड़ा जेरेनियम नोट के साथ आपको एकदम बढ़िया ब्लेंड यहाँ पर मिलेगा। लेट ड्राई डाउन में आपको बहुत ही अच्छा सीडरवुड और मस्क भी मिलेगा। तो ओवरऑल इसका फॉर्मुलेशन बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही मास अपीलिंग और क्राउड प्लीजिंग है। परफॉर्मेंस भी इसका अच्छा है, तीन घंटे तक इसका प्रोजेक्शन और बारह घंटे तक इसका लास्टिंग। तो परफॉर्मेंस के मामले में भी एकदम बढ़िया और कॉम्प्लीमेंट के मामले में भी एकदम बढ़िया। मौसम के हिसाब से ये वर्सेटाइल ही कहूँगा, आप समर पे भी लगा सकते हैं, विंटर पे भी लगा सकते हैं। तो ओवरऑल ये नंबर वन पे इसलिए लगाया था क्योंकि हर फैक्टर में ये टिक मार्क है। Compliment factor, projection, lasting, versatile है। तो चार फैक्टर में भी टेन ऑन टेन ही कहूँगा। तो अगर आपने इनमें से कोई भी attar ट्राई किया तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसे लगा ये सब attar. तो चलिए फिर मिलते हैं, जुड़े रहिए चैनल पर, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।